हेलो क्लास, आज का हमारा टॉपिक है एनवायरनमेंट में flora & fauna. इससे संबंधित आज कुछ बातें हम सीखेंगे। सबसे पहले इस चित्र के माध्यम से फ्लोरा और फौना को बताने की कोशिश किया जा रहा है कि फ्लोरा और फौना कुछ नया नहीं है। ये फ्लोरा का मतलब फ्लावर से है, यानी पौधों से, और फौना का मतलब एनिमल्स यानी जीव से हैं। अगर flora & fauna का मतलब हम समझने की कोशिश करें तो plants and animals, the plant and animals of a particular area known as flora and fauna, यानी ऐसे प्लांट और एनिमल जो किसी पर्टिकुलर एरिया में पाए जाते हैं वही फ्लोरा और फौना कहलाते हैं। जैसे teak, jamun, sal mango are some examples of flora, while cheetah, wolf, leopard, chinkara and bluebuck, Indian ant, squirrel, flying squirrel are some examples of fauna. इस प्रकार से जो हमारे वनस्पति हैं, जो हमारे जीव हैं, ये ही हमारे फ्लोरा और फौना कहलाते हैं। अगर फ्लोरा की मीनिंग हम लोग देखें, the term flora in Latin means goddess of the flower, यानी ये लैट, इसका अगर लैटिन मीनिंग निकालें तो ये कहलाता है फूलों की देवी। Flora is a collective term for a group of plant life found in a particular region. The whole plant kingdom is represented by this name. यानी यहाँ पर भी वही बात कही गई है कि किसी पर्टिकुलर रीजन में, एरिया में जो भी प्लांट्स पाए जाते हैं उन्हीं को हम फ्लोरा कहते हैं, और इनका जो ग्रुप पूरा होता है वो सब प्लांट किंगडम के नाम से जाना जाता है, प्रेजेंट करते हैं, और इसको फूलों की देवी भी कहते हैं। फाउना की मीनिंग अगर हम जानें तो fauna represent the animal life indigenous to a region. There are many explanation regarding the origin of the word. As per Roman mythology, Fauna or Faunus is the name of the goddess of fertility. Another source is Faunus, which means forest spirits. यानी इस ये शब्द फाउना जो है रोमन से भी, अ, संबंधित है और इसे प्रजनन की देवी भी कहा जाता है।
अब कुछ बातें इसके अंतर्गत जान लेते हैं। What is the difference between flora and fauna? Flora refers to all plant life, वही जो पौधे हैं वो फ्लोरा से संबंधित हैं, and fauna refers to all animals life, और जो जीवों का जीवन है वो फाउना से संबंधित है। Fauna can not prepare their own foods, fauna जो होते हैं वो अपना भोजन बना नहीं बना सकते हैं। So they depend upon the flora for their food, इसलिए वो फ्लोरा पर डिपेंड होते हैं। What is the importance of flora and fauna? Flora and fauna is a part of the ecosystem and they are interdependent on each other for their survival. यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि फ्लोरा और फाउना इकोसिस्टम के ही पार्ट हैं और ये एक दूसरे पे सर्वाइवल के लिए डिपेंड होते हैं। Beside the ecosystem becomes imbalance, यानी परिस्थिति तंत्र को बैलेंस्ड करने के लिए, बनाने के लिए, if they there are any adverse effects on flora and fauna such as extinction of a species, यानी प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए फ्लोरा और फाउना इम्पॉर्टेंट्स है। परिस्थिति तंत्र को इकोसिस्टम में बैलेंस लाने के लिए फ्लोरा और फाउना इम्पॉर्टेंट्स है। हिंदी में भी कुछ मतलब जान लेते हैं इसका। फ्लोरा का मतलब वही वनस्पति, एक विशेष क्षेत्र में या विशेष समय में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले स्वदेशीय पौधे होते हैं, अर्थात प्राकृतिक वनस्पति। फ्लोरा लैटिन शब्द से लिया गया है, बार बार बता रहे हैं कि फ्लोरा कहाँ से लिया गया है, लैटिन शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब फूलों की देवी होती है, गॉडेज ऑफ फ्लावर्स। जीव फाउना किसी भी भौगोलिक क्षेत्र के स्वदेशी जानवरों का एक समूह है। फाउना रोमन देवी के नाम से लिया गया है, यानी इसको गॉडेज ऑफ फर्टिलिटी कहते हैं। अब इनका इम्पोर्टेंस देख लेते हैं। तो सबसे बड़ा इनका इम्पोर्टेंस है पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए, यानी इकोसिस्टम को बैलेंस करने के लिए फ्लोरा और फाउना इम्पोर्टेंट है। वनस्पति और जीवों के बिना मानव जाति के लिए इस खूबसूरत धरती पर मौजूद होना असंभव है, यानी अगर फ्लोरा और फाउना नहीं होंगे तो इस पृथ्वी की सुंदरता चली जाएगी, संतुलन बिगड़ जाएगा। इस धरती पर एकमात्र उत्पादक वनस्पति है जो कि ऑक्सीजन पैदा करने और मुक्त करने में सक्षम है, जिसे श्वसन उद्देश्यों के लिए जीवों द्वारा उपयोग किया जाता है। जीव बदले में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन करता है, जिसे प्रकाश संश्लेषण के लिए वनस्पति द्वारा उपयोग किया जाता है। कुल मिलाकर के पारिस्थितिकी संतुलन को, इकोसिस्टम को अगर बैलेंस करना है, संतुलित रखना है, तो इसके लिए फ्लोरा और फाउना इम्पोर्टेंट है। दूसरा इंपॉर्टेंस इसका है सौंदर्य मूल। निसंदेह मनुष्य प्रकृति से प्यार करते हैं और उनकी सराहना करते हैं। हम में से कई प्रकृति की गोद में समय व्यतीत करना पसंद करते हैं, जैसे वन, प्राकृतिक क्षेत्र, पार्क, यानी ये हमारे प्राकृतिक सौंदर्य को बढ़ाते हैं। वनस्पतियों और जीवों के सौंदर्य मुख्य रूप से उनके प्रसार द्वारा किया जाता है।
तीसरा पॉइंट है स्थानीय अर्थव्यवस्थाओं का विस्तार, यानी इनकी वजह से अर्थव्यवस्थाओं का विस्तार होता है, हमारी इकोनॉमिक सिस्टम भी डेवलप्ड होती है। वनस्पतियों और जीवों का अधिकतर विश्व की अर्थव्यवस्थाओं में बहुत ज़्यादा योगदान है, विशेष रूप से पर्यटन में। उदाहरण के लिए एग्जाम्पल के तौर पे हम कह सकते हैं कई वर्षावन क्षेत्र वनस्पतियों और जीव वैज्ञानिकों और खोजकर्ता को आकर्षित करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम अमेजान के अमेजान वर्षावन ब्राज़ील अर्थव्यवस्था के लिए लगभग 50 मिलियन डॉलर का योगदान करता है और ऐसे भी तमाम दुनिया में देश हैं जो कि इससे लाभान्वित होते हैं। तो ये कुछ इम्पोर्टेंस थे फ्लोरा और फाउना के। I hope आपको समझ में आया होगा और आप भी इसे समझने की कोशिश करेंगे। Okay, thanks.